हेलो दोस्तों, आप सभी को स्वागत है मेरे दूसरे वीडियो पे। तो आज मैं आप लोग को कुछ बताने जा रही हूँ, इसीलिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। तो ये है सोयाबीन। आप लोग को मैं आज बताने वाली हूँ कि सोयाबीन को कैसे हम लोग रख सकता है, स्टोर करके सिक्स सेवन मंथ्स तक रख सकता है, उसको दिखाऊंगी। जो पका वाला सोयाबीन है वो टू वीक्स ऐसे में तो मतलब ख़राब हो जाता है ना, इसीलिए मैं आज आप लोग को दिखाऊंगी सिक्स सेवन मंथ्स तक हम लोग पका वाला सोयाबीन को कैसे रख सकता है वो। उसके बाद हम लोग उसको खा भी सकते हैं, उसको आप लोग को दिखाऊंगी। और ये है अपो। तो सबसे पहले अपो को तो मैंने अच्छी तरह से धो दी है। उसके बाद यहाँ पे अभी डालूंगी मैं सोयाबीन को। इसको सोयाबीन को हम लोग अपना लोकल भाषा में हम लोग पेरोन, रोन्यांग, नामसिंग पेरोन, वो सब के नाम से भी जाना जाता है। पता नहीं, आप लोग भी कमेंट करके बताना आप लोग का लोकल लैंग्वेज में आप लोग क्या बोलता है सोयाबीन को। तो हम लोग का तो पेरोन, नामसिंग पेरोन और रोन्यांग ऐसे बोला जाता है। तो आप लोग भी ज़रूर बताना मुझे कि आप लोग क्या बोलते हो। तो यहाँ पे मैंने सारा सोयाबीन डाल दिए हैं और अभी मैं इसको थोड़ी देर के लिए धूप में सुखाऊंगी, क्योंकि यहाँ पे और भी मुझे अभी डालना है कुछ कुछ, तो इसीलिए थोड़ा सा इसको मैं धूप में आगे रख देती हूँ। और ये है पानी। उसके बाद अदरक, अदरक को भी मैं अभी डालूंगी, इसलिए अदरक को सबसे पहले मैं इसको अच्छे तरह से साफ कर देती हूँ। अदरक को अदरक को भी अभी अभी मैं अपना बागान से, किचन गार्डन से निकला है, इसलिए अभी इसको साफ कर रही हूँ। और अदरक भी मेरा फेवरेट है, सब मतलब खाने वाला सबसे सब चीज़ मेरा फेवरेट होता है और अदरक भी ऐसे ही मेरा फेवरेट है। और अदरक को हम लोग बहुत मतलब सब्जी में भी डाल के खाता है और चाय पीने से भी ऐसे थोड़ा सा डालता है, ऐसे बहुत हम लोग यूज़ करते हैं। और हम लोग तो अपना जगह में घर में अदरक को मतलब बॉयल बॉयल अंडा का साथ मिक्स करके खाने से बहुत ही टेस्टी होता है, आया स्मेल भी बहुत अच्छा आता है, बहुत ही टेस्टी होते हैं। अदरक को मैंने अच्छे से धो दी है। उसके बाद इसके मदद से अभी मैं अदरक को चॉप करूँगी, छोटा छोटा पीस में काट दूँगी इसके मदद से।
और ये अदरक अच्छे से पीस के रेडी हो गया है। अभी मैं इसको डालूँगी। उसके बाद ये नमक और मिर्चा भी डालूँगी सोयाबीन में। अब मैं मिलाने वाली हूँ सोयाबीन में अदरक और नमक मिर्च। उसके बाद वो सबको अच्छा से मिक्स करने के बाद अब हम इसको कम से कम चार पाँच दिन तक धूप में रखेंगे ताकि ये अच्छे से सूख जाए। नमक मिर्चा आपके हिसाब से डाल सकते हो। ज़्यादा जाल खाने से आप मिर्चा भी ज़्यादा डाल डाल सकते हो। मैं तो ज़्यादा जाल नहीं खा पाती, इसलिए मैं थोड़ा सा ही मिर्चा डाल रही हूँ। उसके बाद नमक सबको आप मिक्स करके धूप में सुखा सुखाएँगे अभी। अदरक, नमक, मिर्चा डालने के बाद हम इसे ऐसे मिला देंगे अच्छी तरह से। बहुत ज़्यादा भी हमें सुखाना नहीं है, नहीं तो सोयाबीन सोयाबीन बहुत ज़्यादा ही छोटे हो जाएँगे। तो यहाँ पे सोयाबीन सूख गया है और इसे बहुत ज़्यादा भी सुखाना नहीं चाहिए। और अब हम क्या करेंगे, इसे एक डब्बा में डालेंगे। ये रहा सोयाबीन। अच्छी तरह से मैंने इसे डब्बा में भर्ती करके रख दिया है और अभी ये सिक्स सेवन मंथ तक चलेंगे।